नमस्कार दोस्तों, जय श्री राम। कैसे हैं आप सभी लोग? तो आज मार्केट के अंदर सच में वो तबाही आई है जिससे पोर्टफोलियो के अंग प्रत्यंग हिल चुके हैं। आप एक चीज याद करिए, पिछले दो तीन दिन पहले जब मार्केट 1500 पॉइंट का गैप डाउन के साथ ओपनिंग हुआ था और क्लोज हुआ था 2100 पॉइंट नेगेटिव banknifty जाके, तो भी पोर्टफोलियो के रंग हरे थे। आज पोर्टफोलियो ने ऐसे रंग दिखाए हैं जैसे मानो उसके ऊपर कोई खून की बाल्टी डाल दिया हो। मेरे तो जितने भी स्टॉक थे, एक दो को छोड़ के मुझे लगता है सब भाग लिए कि नहीं नहीं भैया अब हमको नहीं रहना है। ऐसा लग रहा था मानो आज की जो सेलिंग है वो सच में जानबूझ के बढ़िया वाली सेलिंग कराई जा रही है बियर्स गैंग द्वारा। अब समझने योग्य बात क्या है कि मार्केट के अंदर ये फॉल आया क्यों, हम उसको समझने की कोशिश करते हैं, क्योंकि हमारा काम होता है समझ के आगे बढ़ना। और अगर आप इस कड़ी के हिस्सा बने रहना चाहते हैं तो प्लीज कमेंट जरूर किया करिए, वीडियो को लाइक जरूर किया करिए, ताकि आप जैसे बहुत सारे भाइयों तक मेरी ये वीडियो पहुंचे और वो इस वीडियो की मदद से थोड़ा बहुत ज्ञान अर्जन करके अपना हार्ड मनी बचाए। स्वागत करिएगा मार्केट के लिए सबसे पहले न्यूज का, वो न्यूज है भाई साहब आरबीआई द्वारा। अब आरबीआई ने माहौल पूरी तरीके से खराब कल रात को ही कर दिया था, जिसकी पूरी की पूरी जो एनालिसिस थी वो हमने अपने वीडियो में डाली थी। एनालिसिस क्या है उसके पहले समझिए, ये माहौल जो है, ये बुल रन सबसे पहले खराब क्यों हुआ। देखिए, सबसे पहला जो फैक्टर इसके अंदर था वो था एक्सेस लिक्विडिटी। आपको पता होगा कि मार्केट के अंदर लिक्विडिटी इस तरीके से बढ़ चुकी है कि आप निफ्टी के साथ अगर कंपेयर करेंगे किसी भी स्टॉक के भाव को तो वो बड़े-बड़े लग रहे थे, केवल रिलायंस को छोड़ दिया। दूसरा, जो लगातार रिजल्ट के अंदर खराबी आ रही है, जैसे आईसीआईसीआई बैंक का रिजल्ट अच्छा तो आया, फिर वही हो गया रिटेल लोन वाला क्रेडिट ग्रोथ, वही हाल एचडीएफसी बैंक के साथ हुआ। प्रॉफिट तो अच्छे दे रहे हैं, बट अगर ओवरऑल पिक्चर देखा जाए तो जो नंबर्स अभी निकल के आ जा रहे हैं वो सस्टेनेबल ग्रोथ को तो नहीं रिप्रेजेंट कर रहे हैं। तीसरी चीज, आरबीआई ने वार्न किया है कि भैया जो रिटेल लोन्स हो रहे हैं उन पर थोड़ी कड़ी निगरानी रखने की जरूरत है, और आने वाला जो बजट है जो आ रहा है उसमें कोई भी रिस्क नहीं लेना चाहता है, इसलिए लोग लगातार अपने प्रॉफिट को बुक कर रहे हैं। अब यहीं पर दूसरा पैरामीटर हम समझने की कोशिश करेंगे। पैरामीटर नंबर वन, क्या ग्लोबल मार्केट की तकलीफ मार्केट को झुला रही है? इसका जवाब रहेगा नहीं। क्यों? क्योंकि हम लोग अभी ग्लोबल मार्केट के अंदर, अगर आपने आज का न्यूज देखा होगा तो हम लोग हांगकांग मार्केट को भी पीछे छोड़ दिए। तीसरी चीज है कि जितने भी बैंक ऑफ है, जैसे बैंक ऑफ जापान, जापान हो गया, बैंक ऑफ इंग्लैंड हो गया, इन लोगों ने एक मीटिंग की थी और इस पे इन्होंने जो रेट हाइक को लेकर संभावना जताई थी, वो बोला था कि ठीक है अभी चीजें उतनी बिगड़ी नहीं है, चीजें सही हैं, रेट हाइक देखा जाएगा, अगर बहुत ज्यादा परिस्थिति आई तो बढ़ाया जाएगा। उसके बाद अगर हम फेड की भी यहाँ पर चर्चा कर लेते हैं तो फेड का जो आउटकम है वो ये है कि भैया मार्च के अंदर अब रेट हाइक होगा, रेट कट करने की पॉसिबिलिटीज है, उसके पहले ना तो हम बढ़ाएंगे ना तो कट करेंगे। और अगर आज आप देखेंगे तो बैंक ऑफ सॉरी जो जापान की निकाई इंडेक्स है उसने तीन परसेंट का ग्रोथ दिखाया है। चाइना का भी अच्छा खासा है, हांगकांग का भी अच्छा खासा है, मतलब कुल एक ही है। तो इसका ये मतलब है कि ग्लोबल पैरामीटर देखते हुए हमें अभी कोई भी ऐसी नेगेटिविटी नहीं दिख रही है। तो सवाल ये उठता है कि हमारा इंडियन Stock Market क्यों गिर रहा है। मैं पहले भी आपको जवाब दे चुका हूं कि हमारे इंडियन Stock Market में जो सबसे बड़ा खतरा भी मंडरा रहा है वो मंडरा रहा है एक्सेस लिक्विडिटी, एक्सेस डेट का, और साथ ही साथ जो बैंक के पीयर प्रेशर्स हैं वो मार्केट को इन्फ्लुएंस कर रहे हैं। अब आज के दिन जब मार्केट ओपन हुआ था, मार्केट बड़े अच्छे पॉजिटिव नोट पे ओपन हुआ, सारे पोर्टफोलियो टॉप पर थे, ऑल टाइम हाई पोर्टफोलियो से पोर्टफोलियो सबके जो हैं वो ड्रॉप हुए होंगे। एक बार कमेंट करके बताना कि तुम्हारा पोर्टफोलियो गिरा है या नहीं गिरा है, थोड़ा बहुत भी गिरा होगा, पक्की बात है। अब मैंने कैसे काम किया वो समझ लेते हैं और मैंने इस चीज को कैसे एनालाइज किया वो भी समझा देता हूं आपको। तो देखिए जो आज का नेट टू नेट हमारा जो प्रॉफिट है वो बहुत बड़ा प्रॉफिट है, क्योंकि आपको पता है मैं साढ़े बारह बजे के बाद आजकल मैं मार्केट के अंदर टिकता नहीं हूं, मुझे डर लगने लगा है आजकल वोलेटिलिटी देख के मार्केट की। साढ़े बारह बजे तक कुछ और है, उसके बाद कुछ और है। तो मेरा काम हो गया था, दोपहर को ही दो लाख छप्पन हजार का प्रॉफिट हुआ और मैं टाटा बाय बाय बोल के मार्केट से बाहर हो गया। हाँ, पोजीशंस के अंदर अगर आप देखोगे तो प्रॉफिट लॉस प्रॉफिट लॉस का गेम चलता ही रहता है, उसमें कोई नई बात नहीं है। अब आ जाते हैं उस जगह पर जहां पर मैं बार-बार आपको कहता हूं कि जुड़े रहिए, क्योंकि यहां अगर आप नहीं जुड़े हैं तो फिर समझ लीजिए कि आप बहुत सारी चीजें मिस कर रहे हैं। यार फ्री की चीज है, आपके लिए बनी है, आप इसको नहीं देखोगे तो कौन देखेगा। तो आज की सुबह की जो खबर शुरू हुई थी वो यहां से शुरू हुई थी। एक एक चीज आप ध्यान से देखो, हमने सब कुछ आपके अंदर डाला हुआ था किस तरीके से है। अभी आप देखेंगे सुबह सारे मार्केट पॉजिटिव में थे, हैंग सेंग दो है, दो दशमलव सात परसेंट ऊपर था, ताइवान वेटेड। उसके बाद हमने आपको दिया कि बैंक ऑफ जापान का क्या स्टेटमेंट यहां पर आया हुआ है। फिर देखिए यहां से स्टार्ट होता है दोस्तों, मैंने आपको दस बज के पांच मिनट पे क्या बोला कि भाई साहब लास्ट एक घंटे पे इंडेक्स के अंदर भारी गिरावट आ रही है। फिर मैंने आपको यहां पर एक और चीज बोली कि we can't conclude until now what's going on the market, whether it's a fresh sell off और just profit booking, we will wait and compile data at ten thirty M to get proper cues. उसके बाद साढ़े दस बजे के पंद्रह मिनट पहले मैंने आपको पूरा अपडेट दिया कि भैया वीक है, बैंकिंग सेक्टर वीक है, अभी भी हाथ जोड़ के कह रहा हूं वीक है, हट जाओ कॉल साइड में से। फिर उसके बाद आप देखिएगा मैंने आपको डेटा डालना स्टार्ट किया, एफडीआई का डाउन हुआ, रिटेल ग्रोथ के बारे में आरबीआई ने जो फैसला सुनाया, उन सबको लेकर मार्केट गिरने लगा। मैं पोजीशंस अपने अपडेट भी करते रहा और साथ ही साथ में आप लोगों के लिए ये तो है ही, इसमें भी, भी 50% ऑफ चल रहा है, कल 80% ऑफ अब तो नहीं चलेगा, लेकिन लर्न कूपन कोड यूज करके आप इस कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं, जहां पर मेरी तरीके से मैं जैसे देखता हूं, सीखता हूं, करता हूं, आप भी उस तरीके से काम कर सकते हैं। सीखने वाला कोर्स है, कॉल टिप्स वाला कुछ नहीं है, याद रखिएगा।
उसके बाद मैंने आपको सब कुछ दिखाया एंड then gap filled. अब कल की एनालिसिस क्या होगी दोस्तों, क्या कल भी मार्केट गिरेगा, क्या कल मार्केट के अंदर फ्रेश बाइंग आएगी, उसके बारे में चलिए पूरा डिस्कशन हम करते हैं। तो अभी ट्रेडिंग व्यू चल नहीं रहा है तो मैं यहीं पर स्टार्ट कर देता हूं डिस्कशन। अब देखो जो आज का मार्केट है ना, उसके अंदर एक सबसे खास चीज है जो मैं कई दिनों से आपको बोल रहा हूं, रिमोट दीजिएगा, वेट, मैं कई दिनों से आपको ये चीज बोल रहा हूं कि अगर मार्केट के अंदर ये लो नहीं काबू हुआ या ये वाला लो नहीं मार्केट ने संभाल पाया, ठीक है, this is the important support zone जहां से मार्केट उठा था, तो मार्केट एक बिग फॉल देने के लिए रेडी है। आप किसी भी वीडियो को मेरे उठा लीजिए, ज्यादा दूर मत जाइए दोस्तों, कल वाली वीडियो की उठा के देखिए, पैंतालीस हजार का टारगेट मैंने आपको बोला था, फोर्टी फाइव थाउजेंड का। नहीं विश्वास है मत करिए, आप पहले कल की वीडियो जाके देखिए, वहां मैंने क्लियर कट बोला था कि अगर मार्केट को ऊपर जाना है तो इस हाई को तोड़ते हुए मार्केट ऊपर निकल जाएगा, वरना अगर मार्केट इसके नीचे है तो मार्केट ने गैप अप खोला, गैप अप के बाद तुरंत मार्केट नीचे आने लगा। सिंगल मौका भी नहीं दिया होगा आपको ये सोचने के लिए कि मुझे आज लॉन्ग करना है। हाँ, अगर आप स्कैल्पिंग कर रहे हैं तो उस मकसद से आप दो तीन ट्रेड जरूर बना लिए होंगे जैसे मैंने बनाया था। अब यहां पर समझने वाली बात क्या है कि मार्केट ने देखिए भाई साहब एक बहुत इंपॉर्टेंट गैप को यहां पर फिल कर दिया है और मार्केट ने पैंतालीस हजार के लेवल को टच कर दिया है, फोर्टी फाइव थाउजेंड का लेवल। अब समस्या यह है कि इस पैंतालीस हजार को दो नंबर बोला जाता है, एक बोला जाता है एडवांस पीएसवाई, एक बोला जाता है मैग्नेटिक पीएसवाई। एडवांस पीएसवाई और मैग्नेटिक पीएसवाई का काम यह होता है कि अगर कोई बहुत बड़ा राउंड नंबर है जिसको सपोर्ट रेजिस्टेंस की तरह हम ट्रीट करते हैं, वो बहुत बड़े सपोर्ट या रेजिस्टेंस की तरह वर्क करता है। तो अब यहां से दो चीजें समझ में आ रही हैं। क्या समझ में आ रही है कि कल के दिन, चूंकि परसों बैंक निफ्टी की एक्सपायरी है, कल बैंक निफ्टी की एक्सपायरी है भी नहीं, और इस बार परसों वाली जो क्लास होगी वो लाइव होगी ए टू जेड में, बैंक निफ्टी नौ बजे से लेके एक बजे तक। तो जो लोग रजिस्टर्ड है उनको मेल चला जाएगा, जो लोग नहीं रजिस्टर्ड है वो ए टू जेड में आ जाना। अब यहां पर देखो एक चीज समझने की बात है कि मार्केट के अंदर फोर्टी फाइव थाउजेंड इंस्टेंट ना तो रेजिस्टेंस बनेगा ना तो इंस्टेंट सपोर्ट बनेगा। ये मैं क्यों कह रहा हूं, क्योंकि बहुत बार आपने देखा होगा कि मार्केट के अंदर जो ट्रैपिंग होती है वो बिल्कुल इसी तरीके से होती है कि भैया पैंतालीस हजार है तो हम यहां से बाइंग करेंगे, तो मार्केट के जो मूवमेंट कराने वाले ऑपरेटर होते हैं वो पैंतालीस हजार से पहले अस्सी पॉइंट नीचे लेके आएंगे, पचास पॉइंट नीचे लेके आएंगे, आप ट्रैप हो जाओगे, आपको लगेगा तोड़ दिया मैं पुट में बैठ गया और वहां से मार्केट ऊपर। तो अब मैं यहां पर कंक्लूजन ये कर रहा हूं कि अगर मुझे मार्केट के अंदर पुट खेलना है या कॉल खेलना है तो मैं दो चीजें यहां पर करूंगा। सबसे पहले ध्यान से देखिएगा, जो मैं बॉक्स बना रहा हूं उस बॉक्स को मैं सिर्फ शैडो टू शैडो काउंट करूंगा। ये लेवल कहां पे आ रहा है, forty four thousand eight four three.
ठीक है, अब मैं यहां पर दो चीजें यहां पर किया हूं, ध्यान दीजिए दोस्तों, बहुत इंपॉर्टेंट चीज बता रहा हूं। मुझे बियरिश मूवमेंट तभी बनाऊंगा मैं कल, बियरिश मूव तभी मेरा होगा जब तक मेरा मार्केट 44,843 के नीचे नहीं जाता है। अगर नीचे जाएगा तो मैं यहां पर फ्रेश शॉर्ट पोजीशन ऐड करूंगा। मैं अपनी बात कर रहा हूं, आप कुछ भी कर सकते हो। क्यों? इसके पीछे का लॉजिक बहुत सिंपल है, क्योंकि मुझे पता है कि मार्केट के अंदर देखिए ये एक पैटर्न है, एक पैटर्न मार्केट का ये है। पैटर्न इन द सेंस कि मार्केट का मूवर किस तरीके से मूव करा रहे हैं, देन मार्केट का मूवमेंट किस तरीके से है। अभी आप देखोगे तो मार्केट के अंदर सिर्फ और सिर्फ ये एक स्पाइरल बन रहा है, इसको पकड़ के यहां से नचाओ, है ना, इस तरीके का। तो कुछ ऐसा नहीं है कि आप नए पैटर्न्स को यहां पर खोज पाओगे, ये कुछ भी बना दे रहे हैं। तो यही चीज के लिए मैं आपको बचा रहा हूं कि चौवालीस आठ सौ तिरालीस के नीचे जाएगा, देन मैं यहां पर शॉर्ट पोजीशन का सोचूंगा एंड 44,840 के ऊपर अगर मार्केट कल के दिन कल के दिन कल के दिन रहता है तो मैं सिर्फ और सिर्फ बुलिश मूव के बारे में सोचूंगा। मैं फिर से आपको बोल रहा हूं दोस्तों कि देखिए, इंतजार करना आपकी जिम्मेदारी है, आप इंतजार नहीं करोगे पैसा नहीं बनेगा। भाई 200-300 पॉइंट का मूवमेंट छोड़ देना, मत देखो। आप ये याद रखो कि 44,840 के ऊपर ऊपर आपको सिर्फ और सिर्फ बुलिश मूवमेंट का सोचना है और 44,843 के नीचे आपको बियरिश मूवमेंट का सोचना है, क्योंकि इससे बड़ी जादू यहां पर नहीं हो सकती। अगर मार्केट इसको ब्रीच करेगा तो फिर से आपको लेवल्स जो मिलेंगे वो ये और ये लेवल्स मिलेंगे डाउन साइड में। अगर अप गया तो धीरे धीरे करके मार्केट पूरे इस पर्टिकुलर चीज को इरेज कर देगा, क्योंकि दो चीजें आ रही हैं, एक तो इलेक्शन है, एक तो फेड का जो रेट कट वाला है भी आने वाला है इकतीस जैन को, उसके बाद मार्केट के अंदर जो बैंक ऑफ इंग्लैंड वगैरह है या ये लोग अपना आउटकम देने वाले हैं, फिर बजट आने वाला है, तो मार्केट 100, 150, 200 पॉइंट उसके लिए कुछ है नहीं, हवा है मार्केट के लिए। बाकी आपको कोई भी एनालिसिस, कोई भी चीज प्रॉपर अपडेट करते रहता हूं मैं Telegram में, Telegram जरूर ज्वाइन कीजिएगा। और दोस्तों आज मैंने सुना बहुत ज्यादा ग्लिच आ रहा था ब्रोकर साइट में, तो यार डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने ब्रोकर्स दिए हैं, वहां से अकाउंट ओपन करिए और अच्छे ब्रोकर के साथ काम करने की कोशिश करिए। बाकी आपकी क्या राय है कमेंट सेक्शन में बताइएगा, कितना प्रॉफिट आपने किया, कितना लॉस किया, बताइएगा जरूर। थैंक यू, जय श्री राम।